गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका एक बार फिर क्लास ट्वेल्थ NCERT मैथ्स में। और आज हम करने जा रहे हैं चैप्टर नंबर सेवन, यानी कि जिसका नाम है समाकल Integrals Exercise-7.4। तो बढ़ते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 18 की ओर। आपके पास जैसे आपकी स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा है कि क्वेश्चन नंबर 18 है, इंटीग्रेशन एक फलन है यानी कि एक फंक्शन है five x minus two upon one plus two x plus three x square और डी एक्स। ठीक है, तो सबसे पहले बच्चों आपको पता है कि जब हम इंटीग्रेशन के क्वेश्चन करते हैं तो हम उसको क्या लिखते हैं, माना आई के बराबर लिखते हैं। तो I equal to as it is मैंने नोट कर लिया। ठीक है, अब बच्चों यहाँ पे कंडीशन आती है कि जब हम कभी भी ऐसे जो फ्रैक्शन फॉर्म में आपके फलन दिए होते हैं उनको सॉल्व करते हैं तो जनरली हम क्या करते हैं, डिनोमिनेटर को हम क्या ले लेते हैं, टी ले लेते हैं। ठीक है, यानी कि जो आपका हर है यानी कि अंश अपॉन हर, तो इसको हम टी लेके हम चेक करते हैं कि टी लेके क्या ऊपर यानी जो आपका अंश है क्या वो कुछ कवर हो रहा है। यानी कि ये फंक्शन मैंने बहुत बार कहा आपसे कि हमें क्या करना होता है, मिनिमाइज करना होता है। लेकिन आप देखेंगे कि अगर बच्चों मैं इसका टी लूँगा तो टी का टी लूँगा तो टी के बाद क्या करना होता है, एक्स के रिस्पेक्ट में यानी एक्स के सापेक्ष हमें अवकलन डिफ्रेंशिएशन करना होता है। तो यहाँ पे देखेंगे वन का तो हो जाएगा जीरो और टू एक्स का क्या होगा टू, और यहाँ पे इसका डिफ्रेंशिएशन होगा तो हो जाएगा थ्री एक्स। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे सॉरी सिक्स एक्स, क्योंकि थ्री टू जा सिक्स, तो सिक्स एक्स प्लस टू, जबकि यहाँ पे फाइव एक्स माइनस टू, तो कुछ कवर हो नहीं रहा। दूसरा हमारे पास मेथड यहाँ पे बचता है बच्चों कि ये जो आपके पास डिनोमिनेटर है यानी कि जो हर है ये क्वाड्रिक फॉर्म में है और हम इस क्वाड्रिक इक्वेशन को हम क्या करते थे, परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट करते थे, तो उससे भी कुछ सॉल्व निकलता था। लेकिन ऐसे क्वेश्चन में बच्चों आपको पता चलेगा कि अगर आपने इसको परफेक्ट स्क्वायर बना भी दिया तो आपको पता है कि अंश में क्या है आपके पास फाइव एक्स माइनस टू है, तो वो सॉल्व कहीं ना कहीं आपको प्रॉब्लम करेगा। तो उसके लिए एक नया मेथड आया कि हम इस जो अंश है यानी जो फाइव एक्स माइनस टू है जो प्रॉब्लम करेगा इसको परफेक्ट स्क्वायर बना दिया, लेकिन इसका क्या होगा, ये प्रॉब्लम करेगा आपको, यानी प्रॉब्लमेटिक कौन सा है, फाइव एक्स माइनस टू है। तो उसको हमने एक बोला कि अंश यानी कि जो भी है यहाँ पे अगर ऐसी सिचुएशन क्रिएट होती है तो हम क्या करते हैं, उसको लिखने का तरीका अंश बराबर A D by D X of her plus B, यानी ए और बी यहाँ पे अननोन क्वांटिटी है उनको हम फाइंड आउट करते हैं। और किस हिसाब से करते हैं कि ए बराबर D by D X of her plus B हम करते हैं, यानी कि जो हर है उसका डिफ्रेंशिएशन करते हैं और ए का मल्टीप्लाई, फिर इसको थोड़ा सा हम सॉल्व करते हैं। अब देखते हैं आगे। तो अंश क्या है बच्चों यहाँ पे five x minus two, values put कर लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, equal to A D by D X of her, हर ये है आपका one plus two x plus three x square plus B. इसका डिफ्रेंशिएशन जैसे मैंने आपको पहले बताया, यहाँ पे वन का जीरो हो जाएगा, टू एक्स का टू प्लस सिक्स एक्स हो जाएगा। ठीक है, अब आपने क्या करना है बच्चों, इसका मल्टीप्लाई कर लेना है, तो ये हो जाएगा आपका टू ए, यानी ए का मल्टीप्लाई इसके साथ होगा तो two A plus six A x plus B. अब जो एक्स वाली क्वांटिटी है उनको थोड़ा साइड कर लीजिए, यानी कि सेपरेट लिख लीजिए, और जो आपके कांस्टेंट दिख रहे हैं आपको टू ए प्लस बी उनको एक साथ लिख लीजिए। ठीक है, समझ में बात आई? तो ये क्यों, क्योंकि यहाँ पे एक्स नहीं है ना इनके साथ, बी के साथ भी एक्स नहीं है, ए के साथ भी एक्स नहीं है, तो उनको हमने अलग कर लिया। अब बच्चों ये कंडीशन आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, ए और बी की वैल्यू हम आसानी से निकाल सकते हैं, किससे, दोनों और तुलना करने पर, यानी कि एक्स के कोफिशिएंट की, एक्स के गुणांकों की, और जो ये आपके पास कांस्टेंट टर्म है उनके तुलना कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे सिक्स ए डायरेक्ट भी लिख सकते हैं, एक्स का गुणांक क्या है सिक्स ए, तो मैंने यहाँ पे सिक्स ए लिख लिया। ये डायरेक्ट भी लिख सकते हैं आप कि six a x equal to क्या होगा, पूरा उठा लीजिए एक्स एक्स वाले टर्म, इधर का भी एक्स इधर का भी एक्स उठा लीजिए। तो आप देखेंगे यहाँ पे six a x equal to क्या हो जाएगा बच्चों, फाइव एक्स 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 मैंने कैंसिल आउट कर रखा है, तो आपके पास six a equal to five. और चाहे तो आप एक्स का गुणांक यहाँ पे लिख सकते हैं, एक्स का गुणांक में क्या है सिक्स ए है, यहाँ पे एक्स के गुणांक में क्या है फाइव है, दोनों और तुलना हो रही है। तो आप देखेंगे ए की वैल्यू आ जाएगी आपके पास फाइव बाई सिक्स। अब बच्चों यहाँ पे दूसरा है two a plus b, तो two a plus b equal to क्या हो जाएगा माइनस टू हो जाएगा, तो बी इक्वल टू क्या होगा minus two a minus minus two minus two a, क्योंकि ये टू ए इधर है तो इधर जाएगा तो माइनस ए की वैल्यू आपके पास ये आई, इसको सॉल्व करके आपके पास आ जाएगा minus twenty two upon six, ठीक है बच्चों। एलसीएम ले लेना आपने, इसको टू से कैंसिल आउट करूँगा तो टू इलेवन जा और टू थ्री जा, तो माइनस इलेवन अपॉन थ्री। अब क्या करना है बच्चों, जो आपके पास ए और बी की वैल्यू आई वो यहाँ पे पुट कर देनी है, ठीक है, यहाँ पे। तो फाइव एक्स माइनस यानी कि जो आपका अंश था five x minus two equal to क्या आ जाएगा, ए की वैल्यू रख लेंगे आप, तो फाइव बाई सिक्स आएगा, यहाँ पे आ जाएगा आपका फाइव बाई सिक्स ब्रैकेट के अंदर two plus six x plus b की जगह में आएगा माइनस इलेवन अपॉन थ्री यहाँ पे पुट करना। तो चलिए रखते हैं। तो प्यारे बच्चों हम यहाँ पे क्या करेंगे, फाइव एक्स माइनस टू जैसे मैंने कहा था एक्स उसमें ए और बी की वैल्यू हमने पुट कर ली, तो इसका मतलब जो क्वेश्चन था आपके पास, जो अंश था आपके पास वो था फाइव एक्स माइनस टू, ये था ना अंश फाइव एक्स माइनस टू, उसकी जगह में अब ये क्या बन जाएगा, ये वाला बन जाएगा। तो ये वाला पूरा रख लीजिए आप फाइव बाई सिक्स जो क्वेश्चन था आपके पास शुरू में, ठीक है। तो फाइव बाई सिक्स टू इसको आगे कर लिया मैंने सिक्स एक्स प्लस टू या टू प्लस सिक्स एक्स भी कर लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो six x plus two minus eleven by three क्यों क्यों रखा, इसकी जगह में रखा ये जिसको मैं बना रहा था अभी तक, ठीक है, समझ बात है। अब क्यों रखा अभी आपको आने वाले टाइम में पता चलेगा। तो ये अपॉन में क्या है आपका डिनोमिनेटर तो ही रहेगा one plus two x plus three x square d x. अब बच्चों इनको हमने क्या करना है अलग अलग लिख देना है। तो देखो यहाँ पे फाइव एक्स अपॉन सिक्स तो कांस्टेंट है, तो फाइव अपॉन सिक्स मैंने बाहर ले लिया, integration sign six x plus two upon ये दिस वन, ठीक है, यानी one plus two x plus three x square और डी एक्स का मल्टीप्लाई हमने यहाँ पे कर लिया। अब यहाँ पे बच्चों देखेंगे आप यहाँ पे माइनस साइन है तो माइनस इलेवन अपॉन थ्री भी कांस्टेंट है, तो इलेवन अपॉन थ्री मैंने बाहर निकाल दिया, इंटीग्रेशन यहाँ पे क्या बचेगा कुछ भी नहीं बचेगा, तो क्या बचेगा वन भी लिख सकते हैं आप या कुछ मत लिखो तो ऐसे चल जाएगा डी एक्स अपॉन ये, मतलब कुल मिला के हमने ये अपॉन ये कर लिया माइनस ये अपॉन ये कर लिया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अलग अलग हम लिखते हैं, बहुत बार करा है मैंने। अब बच्चों यहाँ पे देखेंगे आप किसको जो I equal to था वो दो क्वेश्चन में कन्वर्ट हो चुका है, ठीक है, दो क्वेश्चन बन गए, एक ये वाला क्वेश्चन है एक ये वाला क्वेश्चन है। तो आई को मैं क्या लिख सकता हूँ, एक को लिख सकता हूँ, इस वाले को लिख सकता हूँ I one, इसको लिख सकता हूँ आई टू। अब ये बड़ा क्वेश्चन है बच्चों, तो आप क्या करेंगे बोर्ड एग्जाम में भी जब ये क्वेश्चन अगर आता है तो आपने अलग अलग इनको सॉल्व करना, I one की वैल्यू निकालनी है सॉल्व करके, फिर आई टू को सॉल्व करना है, बाद में इसी क्वेश्चन में वो पुट कर देना है, ठीक है, समझ में बात आई। तो सबसे पहले मैं I one को सॉल्व करूँगा तो I one equal to क्या हो जाएगा integration six x plus two D x upon one plus two x plus three x square. अब बच्चों क्या हमें, हमने क्यों किया ये ऐसा? मैंने बोला था कि आने वाले टाइम में आपको पता चलेगा। तो देखो आने वाला टाइम आ चुका है। One plus two x plus three x square को मैं क्या टी लिख सकता हूँ? चलेगा? आप बोलोगे चलेगा नहीं सर, दौड़ेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे इसको टी लेता हूँ तो जैसे आप इसका डिफ्रेंशिएशन मैंने बोला है कि जब हम टी ले लेते हैं बच्चों सब्स्टिट्यूशन मेथड से, तो जब उसका तुरंत हमें क्या करना पड़ता है, एक्स के रिस्पेक्ट में उसका डिफ्रेंशिएशन करना पड़ता है। तो देखो यहाँ पे डिफ्रेंशिएशन होगा तो वन का जीरो, टू एक्स का टू होगा और थ्री एक्स स्क्वायर का सिक्स एक्स होगा और D T by D x, तो डी एक्स इधर मूवमेंट कर लेगा, ठीक है। तो यहाँ पे two plus six x D x equal to क्या आएगा, डी टी। तो देखो कवर हो गया ना आपका six x plus two D x, यानी कि सिक्स एक्स प्लस टू, आगे पीछे लिखा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए। Six x plus two D x equal to D T. तो कितना आपके लिए, कितना बच्चों कितना सरल बन गया ये कि इंटीग्रेशन। देखो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ यहाँ पे सिंपल सा डी टी, और इसको लिख लिया मैंने पूरे को, नीचे वाले को टी, क्योंकि मैंने टी, तो one upon T D T क्या होता है, लॉग टी होता है, प्लस सी वन आएगा। क्यों सी वन क्यों लिख रहा हूँ, क्योंकि I one अभी चल रहा है, यहाँ पे दो आएंगे सी वन एंड इसके लिए आएगा आपका, जब इसका इंटीग्रेशन होगा तो इसके लिए क्या आएगा आपका सी टू आएगा। तो आपको पता है लॉग टी, टी की वैल्यू रख लीजिए वापस one plus two x plus three x square plus C one, ये आपका I one आ गया। अब इस I one को बच्चों यहाँ पे आपने बाद में पुट करना है। तो अब मैं पहले पुट करने से पहले आई टू को भी सॉल्व करूँगा। तो आई टू क्या है यहाँ पे integration one upon one plus two x plus three x square D x. अब बच्चों इसको जो हमारा अभी तक जो हमने प्रीवियस क्वेश्चन किए थे, हम क्या करते थे, इसका परफेक्ट स्क्वायर करते थे। देखो परफेक्ट स्क्वायर करके अब फायदा है, क्यों? क्योंकि अब आपका जो अंश है यानी कि जो न्यूमरेटर है वो वन में कन्वर्ट हो चुका है। अभी तक क्या था, ये था फाइव एक्स माइनस टू था, ठीक है, तो उससे नहीं हो रहा था। तो हम क्या करेंगे, इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को जो वन से स्टार्ट हो रखी है, तो हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा सही से, इसको, इसका जो फॉर्मेशन है उसको सही से करेंगे, यानी कि थ्री एक्स स्क्वायर सबसे बड़ी पावर को आगे रखेंगे, फिर टू एक्स प्लस वन। मैंने आपको बच्चों बताया यहाँ पे कि कभी भी जब आप परफेक्ट स्क्वायर बनाते हैं किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन का, तो सबसे पहले एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट यानी कि एक्स स्क्वायर के गुणांक में कुछ भी नहीं होना चाहिए। मैंने बहुत बार आ, मेरी अगर प्रीवियस वीडियो आप देखोगे इसी एक्सरसाइज की सेवन पॉइंट फोर की, तो वहाँ पे मैंने बच्चों आपसे कहा है कि एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट कुछ भी नहीं होना चाहिए, यानी कि वन के सिवा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि ये आपका परफेक्ट यहाँ पे क्या है, थ्री है, ये क्या है बच्चों, थ्री है। तो सबसे पहले आपको थ्री को आउट करना पड़ेगा, कॉमन लेना पड़ेगा। अब जब यहाँ से कॉमन आ जाएगा, क्योंकि हमें एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या लाना है, वन के अलावा लाना है, तो यहाँ पे कुछ नहीं है तो वन होगा, ठीक है। तो यहाँ पे थ्री कॉमन आ जाएगा, तो यहाँ पे क्या होगा, एक्स स्क्वायर, यहाँ पे थ्री तो नहीं है क्योंकि कॉमन तो पूरे में से आना थ्री नहीं, तो यहाँ पे थ्री नहीं है, जिसमें नहीं होता है बच्चों उसमें आपने ज़्यादा दिमाग नहीं चलाना। आपने अगर देखो यहाँ पे थ्री कॉमन निकाल रहा हूँ, आपको पता थ्री यहाँ पे है तो बाहर आ गया तो यहाँ पे वन बच जाएगा, यानी एक्स स्क्वायर हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे थ्री नहीं है तो आपने कुछ ज़्यादा नहीं सोचना, आपने क्या करना है, थ्री को इससे डिवाइड कर देना, टू अपॉन जो नहीं है उसको डिवाइड करो, यानी थ्री जो कॉमन निकल रहा है उससे आप डिवाइड कर सकते हैं, तो टू अपॉन थ्री एक्स हो जाएगा। यहाँ पे देखो यहाँ से भी थ्री कॉमन चाहे आपको, लेकिन यहाँ पे क्या वन है तो वन अपॉन थ्री हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद बच्चों क्या करना होता है कि एक्स स्क्वायर जब का गुणांक वन बनने के बाद हम एक्स का गुणांक चेक करते हैं, तो एक्स का गुणांक जितना होता है, यानी कि एक्स का गुणांक यहाँ पे आपके पास आ गया टू अपॉन थ्री, उसका बच्चों उसका क्या करते हैं हम आधा कर देते हैं, ठीक है। जो भी गुणांक होता है उसका आधा करते हैं, मैंने बहुत बार समझा रखा है। देखो आधा करने पे टू से टू कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बचेगा आपका वन अपॉन थ्री। अब वन अपॉन थ्री बच्चों जो आता है उसका स्क्वायर कर लीजिए आप, तो स्क्वायर करने पर क्या आएगा, वन अपॉन नाइन, क्योंकि वन का स्क्वायर क्या होगा, वन होगा, थ्री का स्क्वायर नाइन। समझ बात है, जो एक्स का गुणांक होता है उसको आधा करते हैं, यानी टू अपॉन थ्री का आधा कितना होगा, वन अपॉन थ्री होगा। और वन अपॉन थ्री का फिर क्या करते हैं, स्क्वायर करते हैं तो वन अपॉन नाइन आएगा। जो आता है बच्चों उसको टू अपॉन थ्री एक्स के बाद, यानी एक्स के तुरंत बाद जोड़ते हैं, फिर वन अपॉन थ्री लिखते हैं जो यहाँ पे था ही, और घटा देते हैं, यानी एक बार मैंने जोड़ा एक बार घटा दिया। देखो ये कैंसिल आउट हो गया तो वही बचेगा ना पुराना वाला। समझ बात है। इससे फ़ायदा होगा बच्चों कि ये वाला जो पोर्शन आपका ये x plus one upon three का होल स्क्वायर बनेगा, यानी ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, a square plus b square plus two a b. तो आप देखेंगे तो यही, इसको खोलोगे आप तो यही आपके पास रिजल्ट आएगा। इनको सॉल्व कर लीजिए, one upon three minus one upon nine, nine L C M आ जाएगा तो आपके पास बच जाएगा ये टू अपॉन नाइन। अब बच्चों इसका मतलब ये हुआ कि जो आपका यहाँ पे जो हर है, यानी one plus two x plus three x square, उसकी जगह में आप क्या रख सकते हो, ये रख सकते हो। तो यहाँ पे पुट कर लीजिए, तो यहाँ पे इंडिक क्या आ जाएगा, वन अपॉन थ्री, थ्री है ना यहाँ पे, थ्री कॉमन ले रखा तो थ्री वन अपॉन थ्री के फॉर्म में आ जाएगा, क्योंकि बाहर आया ना उसने, ठीक है, इसकी जगह में रखना आपने, और अंदर आ जाएगा आपका x plus one upon three का whole square upon two upon nine. तो टू अपॉन नाइन को आप क्या लिख सकते हैं, रूट टू, क्योंकि स्क्वायर में लिखना है ना, रूट टू अपॉन थ्री का होल स्क्वायर आप लिख सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। देखिए बच्चों यहाँ पे मैंने कहा कि वन अपॉन थ्री को हम बाहर ले लेंगे और d x upon x plus one upon three का whole square plus two upon nine आ जाएगा। तो टू अपॉन नाइन को क्या लिखेंगे, क्योंकि मुझे यहाँ पे क्या चाहिए, x square plus a square. Formula क्या होता है, x square plus a square. आप फॉर्मूला की लिस्ट भी देख लिया करो बीच बीच में, ठीक है, ताकि आपको फॉर्मूला याद हो जाए। ठीक है बच्चों, तो इसको लिख सकता हूँ मैं two root two root two upon three का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, ये किसका फॉर्मूला बना आपको मालूम है, d x upon x square plus a square किसका होता है, टेन इनवर्स का। तो वन इसका क्या होता है फॉर्मूला, टेन इनवर्स का, इसका फॉर्मूला क्या होगा, one upon a, one upon a, इसका फॉर्मूला क्या होगा, one upon a, one upon a, a क्या है यहाँ पे, root two upon three, a one upon a dot tan inverse x upon a. ठीक है, ये मैंने लिखा रखा आपको, इसको सॉल्व करेंगे तो आपके पास रिजल्ट कुछ यूँ आएगा। यहाँ पे एलसीएम ले लेंगे आप, इस थ्री से तो ये थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा, तो वन अपॉन रूट टू बचेगा। यहाँ tan inverse three x plus one upon three और रूट थ्री से, सॉरी थ्री से थ्री कैंसिल आउट, क्योंकि यहाँ पे जब एलसीएम ले लेंगे आप तो three x plus one upon three आएगा ना, तो थ्री से थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ पे बचेगा आपका three x plus one upon root two plus c two. अब आपके पास आई टू भी आ चुका है, I one आपने कर लिया था, आपके पास ये वहाँ पे इक्वेशन थी I equal, क्योंकि हमें एक्चुअली I की वैल्यू निकालनी होती है, तो आई बराबर क्या होगा, five by six I one minus eleven upon three I two. ये मैंने आपको अभी बताया था प्रीवियस पेज में, आप यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे रोक रखा था मैंने, देखिए ये वाला I equal to आई की वैल्यू निकालनी है फाइव पॉइंट सिक्स, ये था I one, इसकी जगह में I one रख लीजिए, minus eleven upon three I two. ठीक है प्यारे बच्चों, अब I one और आई टू के आपके पास वैल्यू आ चुकी है, तो आप यहाँ पे इसको देख लीजिए। तो वैल्यूज पुट कर लीजिए, five point six I one की वैल्यू क्या थी, log one plus two x plus three x square c one, और इसकी वैल्यू ये थी आपके पास। सी वन और सी टू को आप एक बार ही लिखेंगे, बार बार नहीं, उसको लिख लिया मैंने यहाँ पे c, c one plus c two क्या है, सी लिख लिया, क्योंकि वो भी कांस्टेंट है, ये भी कांस्टेंट है। तो होप कि आपको ये क्लियर हुआ होगा बच्चों।